डिल्ली जेंद्र मंथर देकरा इंडिया कुटमी नेथलु दर्नाचेस्त नारू राहुल घंदी माटलाड़त नारू लाईच्दा करके माटलाड़त नारू लाईच्दा ये इंडिया अलाइन्स क्यों बना इंडिया अलाइन्स इसलिए बना जो मोदी जी शाह इनोंने इनोंने डेमोकरसी को खतम करने का एक बेड़ा उठाया है देश के समीदान को खतम करने का इनोंने बेड़ा उठाया है दलीतों को मजदूरों को किसानों को महिलाओं को कुचलने का काम इनोंने किया है और अभी भी कर रहे हैं इस देश के डेमोकरसी को खतम करने के लिए ही एक सो चैयालिस एमपीज को इनोंने बाहर निकाला कोई कुछ नहीं बोला हमारे राम गौपाल यादो जी यहां नहीं है उनों बहुत दूर बैटे थे ऐसे कहीं जो एक सो सैंटालिस एमपीज में दूर दूर बैटे थे मूँ भी नहीं खोले थे बोलने का बात उनको समय भी नहीं मिला लेकिन उसको सस्पेंट किया गया सस्पेंट करने के बाद हमने बाहर सभी मिलके गांदी स्टाचू के पास सत्यागरा किया दर्ना किया तब जो हमारे सदन में सरकार के तरफ से ये आता है मुझे बहुत दक्का लगा कि एक समिदान के उच्पद पे बढ़ते हैं ऐसे लोग कहते हैं कि मैं एक फलाना जाती का अदमी हूं इसलिए मुझे इंसल्ट कर रहे हैं अरे अगर आप देश के सुरक्षक करने का अधिकार लिये हैं समिदान के तहट आप चलने का वाइदा किये हैं तो आप जातपात की बात अंदर करते हो और जातपात पे चलने की बात करते हो अगर आपकी हालत यही है तो मेरे जैसे दलीत की हालत क्या होगी मैं जब उठता था सदन में उठता था बात करने के लिए आपके तरस आवाज उठाने के लिए तो उस वक्त उस वक्त कभी मुझे मोखा नहीं मिलता था जब कभी भी देश में जब महिलाओं के उपर रेप होती है जब कभी दलीतों के उपर दलीतों को कुचला जाता है किसानों को मारा जाता है मजदूरों को मारा जाता है और समिदान के धज्ये उड़ाए जाते है उस वक्त हम खड़ा होके जब नोटिस देते हैं नोटिस पढ़ने को भी हमको वो हमको पर्मिशन नहीं दिये तो मैं यह क्या कहूं कि यह बीजेपी के लोग बीजेपी की सरकार एक दलीत को बोलने नहीं देगा ऐसा मैं कहूं अरे ये तुम समिदान के पद़ पे बैटे हो और तुम रोते हो अरे समिदान चलो समिदान के तहएट डिमाकरसी के तहएट सब को बात करने का हक है और वो आजादी आप छीन नहीं ले सकते हैं वो आजादी हमको मिली है जवरलाल मेरु से वो आजादी हमको मिली है मात्मा गांदी से वो आजादी हमको मिली है डक्टर हम्बेड कर से इन्हों नहीं तैयार करके दिया लाकों लोग कुर्बानी करके आजादी दिला है और आ आप लोग आपके घर में कोई एक चुवा भी नहीं गया, आदादी दिलाने के लिए, है गया, और वो हमको कहते हैं, देश को यह बरबाद कर रहे हैं, अपोजिशन के लोग, देश को यह लोग यहाँ पर डिमाकरिसी नहीं चलने देते, यह कहते हैं, सब को बाहर निकाले आ आपने बाहर निकाला और सभी कानून अपने पास कर लिया, तीन क्रिमिरल कानून ऐसे हैं, आगे आने वाले दिन Мें वो सारे सिटिजन्स को सताईँगे, अच्छे कानून को हम स्वागत करते हैं, किसानों के लिए भी ऐसाी किया, मज़़ूरों के लिए भी ऐसाी कानून आए तो इसलिए भाईयों हमको लड़ना है और ज्यादा से ज्यादा एक होकर हमको लड़ना है तो और और आज आज मोदी जी हरे कुदवार है हमारे कारिकरताओं को जहां कहीं एलेक्शन आता है उनको यीडी का डर सीबी आई का डर इंकम टैक्स का डर अरे कितने डराते हो अरे ये अपोजिशन पार्टी कांग्रेस ये डरने वाली नहीं है जुकने वाली नहीं है अगर आप कितनी भी कोशिश करो मोदी साथ आप कितनी भी कोशिश करो हमको मिट्टी में दबाने की हम बींज है बार बार उटने की आदत है हमको हम तो तुम दबारे की कोशिश करते हो तो हम उड़ते हैं और देश को बचाने के लिए समिदान को बचाने के लिए लोगतंत्र को बचाने के लिए हम सब एक होकर लड़ रहे हैं मुझे खुशी है कि सारे अपोजिशन के नेता सारे अपोजिशन के नेता एक हो गए हैं अब जब सब लोग एक होते हैं तब अकेला मुधी कुछ नहीं कर सकता और और मुधी जी को मुधी जी को इतना घमंड आया है इलेक्शन से पहले ही कहते हैं कि चार सो सीट जीतेंगे तो क्या मतलब वही चार सो सीट जीतने का क्या है तुमारे पास इतने पापुलर तो नहीं है क्योंकि मैं देखा हूँ जब करनाटक में आये हर जगे फिरे गली गली फिरे हार के आये तेलंगाना में गली गली फिरे हार के आये हिमाचल में गली गली फिरे हार के आये ऐसी क्या बात है तो आप पहले ही कह रहे हैं मैं चार से उसीट लाओंगा अरे आपको जो जनता आपको सत्ता में बिठाई है वो जानती है कि आपको सत्ता से कैसा बहार निकालना नीचे किराना तो इसलिए मैं इतना ही कहूंगा आप सभी लोग क्या आए हैं सभी नेताओं का भाशन सुने हैं तो इंडिया अलाइंस एक होके लड़ रही है इसको आप साथ दीजिए एक